गुजराद में चुनाफ की तारीखों के एलान के बाद से ही सुबे की सियासत कर्म है वयव इस बीच एहमदाबाद के सिविल हॉस्पिटल में एक दिन में नौ नवचाद बच्चों की मौत ने सुबे के सियासी बारे को और चड़ा दिया है पॉंग्रेश ने इन मौतों पर सरकार को खेड़ते हुए जवाब मांगा है हाला कि अस्पिताल प्रशासन किसी आस्सामाने खटना से इंकार कर रहा है अस्पिताल प्रबंधन ने पुष्टी करते हुए बताया कि शुकरवार की रात बारे बज़े से शनिवार रात तक नौ नौजातों की मौत हो गई है मरने वाले सभी नौजात बच्चे आईस्यू में भरती थे बताया चारा है कि पांच बच्चे बाहर के अस्पितालों से यहां इलाज के लिए रेफर किये गये थे जबकि चार सिविल अस्पिताल में ही पैदा हुए थे ये बच्चे बेहत कमजोर थे और कई गंभीर बिमारियों से ग्रस्त थे जिसके वज़े से इनकी मौत हो गई अस्पिताल प्रशासन ने इस मामले में किसी भी तरह की लापरवाही की बात से इनकार किया है फिलहाल हॉस्पिटल के बाहर पुलिस फोर्स टैनात की गई है ताके मिर्द बच्चों के परिजन हंगा में किस्तिती ना बनाए वहीं दूसरी तरफ इस मामले में सियासत भी तेज हो गई है कॉंग्रस नेता शक्ति सेम गोहिल ने ट्विट कर कहा कि गुजरात सरकार को इसके लिए जवाब देही स्विकार करनी चाहिए उन्होंने कहा कि सरकार या तो या सिविकार करे कि डॉक्टरों ने लापरवाही की या तो यह माने कि उनकी माताएं को पोशित थी वहीं कॉंग्रस नेता अरदुन मोडवाडिया ने कहा कि एक दिन में नव बच्चों की मौत की खबर सुनकर वे बेहत दुखी है यह घटना सरकार के स्वास्त के बारे में लापरवाह और सुस्त रवाये को उचागर करती है वैसे आपको बता दे कि पिछले दिनों उत्तर प्रदेश में गुरफपुर जिले के बियार्डी हॉस्पिटल में भी 60 से ज्यादा बच्चों की मौत हो गई थी जिसके बास सियासत खूब गर्माई थी वही माना चारा है कि सुबे के चुनावी मौसम में भी इस मुद्दे पस सियासत खूब गर्माने वाली है डीवी लाइफ की रिपोर्ट